दोस्तों सब लोगों को पताई होगा कि सेप्टमबर 2022 में केविनेट कमिटी ऑन सिकूरूटी के द्वारा तेजस मार्क टू यार्क्राफ्टों को लेके अप्रूवल दिया गया है और तफसे इन यार्क्राफ्टों के प्रोडाइपों के निर्मान का काम शुरू हो गया है। ताकि 2022 से लेके 2024 के इस समय के दर्मियान तेजस मार्क टू यार्क्राफ्टों को लेके अलग-अलग खवरों में अलग-अलग तरिके का जानकारी बाहर आया है जिनमें कई सारे खवरों के दावे के मताविग यार्क्राफ्टों के प्रोड़ा डिले हो चुका है और नेक्स यहाँ पर दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए वता दू के एर्णोटिकल डिफलप्मेंट एजेंसी और हिंदुसर एर्णोटिक्स लिमिटेड के तरफ से तेजर स्मार्क टू यार्क्राफ्टों को इंडियन यार्फोर्स के लिए एस ए सिंगल इंजिन मल्टी रोल म बेडे में काफी प्रमुक भूमिका निवाएगा क्योंकि इन यार्क्राफ्टों के सारे इंडियन यार्फोर्स के एक समय के सबसे बहतरी न यार्क्राफ्टों को रिटायर्ट किया जाना है और इन aircraft के development को लेके जहाँ पे ADA के तरफ से लगातार काम किया जा रहा है तो वही पे रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि aircraft के actual flight test से पहले ADA के द्वारा इन aircraft के अलग-अलग component का test किया जाएगा जिन में सबसे महत्तपूर्ण और सबसे critical component है integrated flight control system जो कि एक computerized system होता है और aircraft के flight को maintain करता है तो वही पे इन सिस्टमों को aircraft के brain भी कहा जाता है दोस्तों मेडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि जल्दी ADA के तरफ से अपने Ironbird facility में तेजस माक्टू यारक्राफ्टों के अलग-अलग component को test करना शुरू किया जाएगा और इन कंपोनेंटों में Digital flight control computer की इलावा auxiliary computer, mission management and display computer और कई तरीके के और वी equipment शामिल है और इन टेस्टों के दर्मियान यारक्राफ्टों के इन componentों से अलनी लिये गए डेटा का इस्तमाल यारक्राफ्टों के final assembly के दर्मियान भी किया जाएगा इवन दोस्तों रिपोर्टों में ये वी दावा किया जा रहा है कि जो data को record किया जाएगा ये असल में अलग-अलग line replacement unit को भी transmit किया जाएगा ताकि इन डेटा का इस्तमाल करके यारक्राफ्टों के first flight performance को analyze किया जा सके और इससे एक तरीके से कई तरीके के performance related जो issues है वो या एरक्राफ्टों के actual assembly या फिर किया है तो first flight से पहले ही जाना जा सकेगा इवन ये वी दावा किया जा रहा है कि इस तरीके के जो data होगा वो कई सारे अलग-अलग form में होगा जिन में digital, analog, decrypted और audio, video format भी शामिल होगा और इन सभी format के data को अलग-अलग laboratory में जाचा जाएगा ताकि ये जाना जा सके कि एरक्राफ्टों के actual performance किस तरीके का होगा और ये Indian Air Force के requirement को पूरा करने में समर्थ होगा की नहीं हाला कि इन data के basis पे ये एरक्राफ्टों के prototype को तयार करने से पहले एरक्राफ्टों में modification भी किया जा सकेगा और एक तरीके से आफ कह सकते हैं कि इससे एरक्राफ्टों के जो flight test और flight test के बाद जो modification का काम होता है उसमें भी कम से कम pressure होगा अब दोस्तों इसे एक बहुत बड़े cover के रूप में देखा जा रहा है क्योंकि इससे actually में पता चलता है कि तेजास यारक्राफ्टों को लेके एरनोटिकल development agency और हिंदुस्तन एरनोटिक्स लिमिटेड असल में कितना serious है basically यारक्राफ्टों के timeline में किसी वी तरीके से testing और यारक्राफ्टों के prototype निर्मान को लेके कोई असर ना पड़े और इसी कारण के वज़ा से ही इस तरीके के testing को शुरू किया जाना है हलाकि दोस्तों इससे एक बात ये भी साफ हो जाता है कि तेजस यारक्राफ्टों के mark2 वेरियंटों में इस्तिमाल होने वाले कई सारे component बनके तयार है जिसका simple मतलब ये है कि तेजस mark2 यारक्राफ्टों के prototype building में काम बहुत हद तक आगे बढ़ चुका है और शायद इस दशक के अंतक या अगले दशक के शुरुआती कुछ महिनों तक तेजस यारक्राफ्टों के limited series में delivery भी इंडियन यारक्राफ्टों को करना शुरू कर दिया जाए इसका संख्या बढ़ के 200 तक भी हो सकता है मतलब करीब करीब 10 quadrant तक भी हो सकता है पर additional यारक्राफ्टों का order यारक्राफ्टों के production शुरू होने के बाद ही किया जाएगा उतारा जाएगा और जिस तरच पे तेजस मारक्वट ये यारक्राफ्टों को लेके इंडिया को हत्यार सप्लाई करने को लेके अपना कमर कसा जा रहा है यहाँ पर दोस्तों आप लोग के जानकारी के लिए वतादू कि अल्रेडी एज गुरूफ के तरफ से निर्मान किया हुआ, अल्टरिक लेजर गाइड़ वेपनों को तेजा सी आर्क्राफ्टों में इंटिग्रेट किया जा रहा है और अल्रेडी एज गुरूफ के तरफ से इन हत्यारों को तेज़ा सी आर्क्राफ्टों के लिए ट्रांसफर आफ टेक्नोलजी के तहत ओफर किया जा चुका है और अब बताया जा रहा है कि एज ग्रूप इंडियन मार्केट में अपने प्रेजन्स को और मजबूत करने के लिए भारत के सामने और एक हत्यार का ओफर रखा है जिसे कि डेजर्ट स्ट्रिंग 25 गाइड़ ग्लाइड वेपन कहा जाता है और आप लोगों को ये भी वता दू कि इन हत्यारों को एज ग्रूप के तरफ से भारत के सामने एरियल वेपन या फिर कहतो हवा से जमीन में दागे जाने वले हत्यारों के रूप में ओफर किया जा रहा है दोसो डेजर्ट स्ट्रिंग 25 हत्यारों को देखा जाए तो ये लाइट वेड एयर लाँच प्रिसुसन गाइड़ वेपन के कैटेगरी में जाता है जो की इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि ये जमीन में अधिक से अधिक इमपैक्ट डाल सके और इन हत्यारों को एज़ गुरूफ के तरफ से एक ऐसे हत्यार के रूप में बनाया गया है जो की अन्मैन एरियल वेकलों के द्वारा दागा जा सके और basically बताया जा रहा है कि Age Group अपने इन हतियारों को भारत के Archer NG और Archer Short Range Unmanned Aerial Vehicle में इंटीग्रेट करने को लेके भारत के सामने प्रस्ताव रख रहा है दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को ये भी बता दू कि जो डेजर स्ट्रिंग 25 है ये असल में Integrated Guidance और Global Navigation Satellite सिस्टम से लैज है जो कि टारगेट एकुजिशन को मजबूत करता है एडिशनली इसमें सेमी एक्टीव लेजर सीकर का भी इस्तेमाल किया गया है जो कि टारगे किलो मिटर के रेंज में टारगेट को निशाना बनाने में सक्षम रहता है और दोस्तों एज गुरूफ का दावा ये भी है कि ये जो हत्यार है ये असल में काफी एकुरिटली मतलब Global Navigation Satellite सिस्टम और सेमी एक्टीव लेजर सीकर के द्वारा तीन मिटर के दाइरे के कारी के लिए बता दू कि जो डेजर स्ट्रिंग हत्यार है ये असल में चार अलग अलग प्रकार के हत्यार है जिन में डेजर स्ट्रिंग DS5, DS8, DS16 और DS25 है और DS25 को असल में सबसे भारी भरकम ऐसे हत्यारों में गिना जाता है जिसका Operational History साल 2019 से शुरू हुआ है फिलाल इस देजर स्ट्रिंग 5 में 5 किलोग्राम, 8 में 7 किलोग्राम और 16 में करिफ-करिफ 16 किलोग्राम वरहेड रहता है और इन हत्यारों का अगर रेंज को देखा जाए तो DS25 जहांपे 22 किलोमेटर दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है तो वही पे DS25 जो है वो 18 किलोमेटर, 8-15 किलोमेटर, 16 करिफ-करिफ 15 किलोमेटर दूर तक टारगेट को निशाना बनाने में सक्षम है और फिलाल उनिटेर अरव अमिराद के तरफ से इन हत्यारों का उपियोग अपने कुछ लाइट वेट के एरक्राफ्टों के साथ-साथ अनमैन एरियल वियकलों में किया जा है जबकि United Arab Emirates ये चाहता है कि भारत भी इन हत्यारों को खरीद दया और इसके लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है अलाकि Age Group के तरफ से जिस तरीके से अपने अलतरीक हत्यारों को लेके भारत में सफलता मिला है उसके पाद Age Group का जो Confidence काफी High है और भारत जिस तरीके से अलग अलग अन्मेन एरियल वियकलों को तैयार कर रहा है उसे देखते हुए भी यही लग रहा है कि आने वाले समय में भारत को भी ऐसे हतियारों का काफी अधिक आवशकता होगा हलाकि भारत के अंदर भी इस तरीके के हतियारों को स्वधिशी तरीके से बनाया जा रहा है पर अगर भारत के द्वारा अपने द्रोनों को अन्ने देशों को एक्सपोर्ट किया जाना है तो नो डाउट हतियारों के आप्शन को बढ़ाना पड़ेगा है दोस्तों आप लोग को क्या लगता है कि डेशल स्ट्रिंग 25 हतियारों को लेके एज ग्रूप को भारत के अंदर क्या सफलता मिलेगा या नहीं कॉमेंट करके अपने राए अवश्र दीजिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पर ही करते समाफ्त किसी और एक दिम कि